Hello students, welcome to Study Centre with Devrishi Bhardwaj. Today's math question for you is two circles intersect at two points B and C through B. समझने की कोशिश करते हैं इसने इस लाइन में क्या कहा है। सबसे पहले इतना ही समझ लेते हैं, उसके बाद आगे पढ़ेंगे क्वेश्चन को, ठीक है। देखो इसने कहा है कि टू सर्कल्स हैं और वो दोनों एक दूसरे को टू points B और C पर इंटरसेक्ट करते हैं। जैसे मैं अगर ड्रॉ कर ड्रॉ करता हूँ इसको तो कैसे ड्रॉ करेंगे, एक सर्किल हमारे पास ये है और दूसरा सर्किल सपोज हमारे पास ये है। ये दोनों एक दूसरे को B और C पर इंटरसेक्ट करते हैं, ठीक है। और फिर आगे कहा है Through B, B से two line segment A B D and B P Q are drawn. इस B पॉइंट से ये ध्यान रखना है हमसे, इसने क्या कहा है कि Through B, इस B पॉइंट से two line segments A B D and P B Q are drawn. यहाँ से दो पॉइंट्स ड्रॉ किए गए हैं, किससे, B से दो लाइन सेगमेंट ड्रॉ किए गए हैं। एक है A B D, A B D को जैसे मैं ड्रॉ कर देता हूँ यहाँ से, ये B से होता हुआ जाएगा, ठीक है ना, इस पॉइंट से होता हुआ, तो ये ए, ये B हो गया और ये D हो गया। और दूसरा लाइन सेगमेंट क्या है, PBQ, मतलब ये भी B से ही होता हुआ जाएगा। तो P मैंने सपोज ये हुआ और ये ये P हो गया, ये B हो गया और ये Q हो गया, ठीक है, इस तरीके से। ओके, इतनी बात क्लियर है। अगर इतनी बात क्लियर है तो आगे पढ़ते हैं क्वेश्चन को। ओके, अब मैं इसको हटा देता हूँ थोड़ा, इतनी बात। अब डायग्राम में देखो जैसे जैसा इसमें बताया, जैसा मैंने बताया आपको, ABD ये और दूसरा है PBQ, मैंने इतना ही बताया है अभी आपको। अब आगे पढ़ते हैं। अब ये क्या कह रहा है कि जब हम ऐसे दो लाइन सेगमेंट ड्रॉ करते हैं तो intersect this circles at A D and P Q, तो ये A D P Q इन पॉइंट्स पर रेस्पेक्टिवली क्या करता है, इंटरसेक्ट करता है सर्कल्स को, यानी ए पर करता है इस वाले सर्किल को और डी पर करता है दूसरे सर्किल को, ऐसे ही पी पर करता है एक सर्किल को और क्यू पर करता है दूसरे सर्किल को। तो हमने ऐसा ही किया है कि एक सर्किल में ए और पी दोनों आए हैं, दूसरे में डी एंड क्यू आ गए हैं। अब कह रहा है कि see figure, इस डायग्राम को देखते हैं एंड प्रूव हमको क्या करना है, ACP, डायग्राम में देखते हैं ACP, ये वाला जो एंगल है ACP, ये दिख रहा है ये वाला एंगल, हमको इक्वल प्रूव करना है QCD के, QCD के इस वाले एंगल के इक्वल प्रूव करना है। ये जो देखो दिख रहा है ये वाला एंगल ACD, हमको प्रूव करना है QCD के, ACP QCD के इक्वल प्रूव करना है। अब कैसे करेंगे, देखो देखने में बहुत टफ लग रहा है क्वेश्चन, लेकिन बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को देख के लग रहा है कि कितना टफ क्वेश्चन है, लेकिन बहुत ही आसान है। एक बार क्वेश्चन को और समझ ले, लेते हैं फिर से।
और फिर समझना बहुत आसान हो जाएगा। इसने देखो फिर से मैं आपको क्वेश्चन समझा देता हूँ कि दो सर्किल हैं, वो B और C पर इंटरसेक्ट करते हैं। तो डायग्राम में देखो B और C पर इंटरसेक्ट करना है, ये वाला सर्किल और दूसरा वाला सर्किल, ठीक है, दोनों सर्किल करते हैं। अब दो लाइन सेगमेंट्स ड्रॉ किए गए हैं A B D and P B Q, A B D and P B Q, दोनों ही B से होकर जाते हैं, Through B कहा है ना इसने, तो दोनों ही B से होकर जाते हैं। ए बी ये B से होकर जा रहा है A B D and P B Q ये भी B से होकर जा रहा है, ठीक है ना। अब हमको देखो A and D P and Q समझ में आई गया। प्रूव क्या करना है ये देख लेते हैं। ए सी पी, ए सी पी ये वाला एंगल हमको प्रूव करना है क्यू सी डी के इक्वल हमको प्रूव करना है। तो कैसे करेंगे, बहुत ही आसान है, देखो मैं आपको बताता हूं कैसे करेंगे इसको प्रूव। आपको देखना है अभी बड़ा वाला सर्किल, लेफ्ट वाला सर्किल की मैं बात कर रहा हूं, तो लेफ्ट वाले सर्किल में अगर हम देखें ए सी पी, देखो ए पी को ध्यान रखो आप, ए पी, ए पी पर दो एंगल बने हुए हैं। ए पी अगर हम इसको, हम इसको क्या मान लेते हैं, कॉर्ड मान लेते हैं ए पी को, ठीक है। तो ए पी पर दो एंगल हैं इस कॉर्ड पर जो सर्किल को टच करते हैं, ए सी पी है और दूसरा कौन सा है, ए बी पी है, ठीक है। और इस तरीके से जब एक ही कॉर्ड पर कितने भी एंगल क्यों ना हो, जैसे मैं आपको अलग से डायग्राम बनाता हूं एक, ये एक सर्किल है और ये एक कॉर्ड है, तो इस कॉर्ड पर कितने भी एंगल क्यों ना बने हो, सब एंगल कैसे होते हैं, ये इक्वल होते हैं। ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल सब कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं। तो ऐसे ही ए सी पी और ए बी पी, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल कैसे होंगे, इक्वल होंगे, ठीक है ना, ये दोनों एंगल इक्वल होंगे। रीजन क्या है, क्योंकि दोनों ही किस पर हैं, ए पी, इनका बेस क्या है दोनों का, ये होगा, ठीक है, इस पर है, ठीक है। क्लियर कर देता हूं मैं इसको, ओके। तो ये बात समझ में आ गई, ए सी पी किसके इक्वल होगा, ए बी पी के इक्वल होगा। अब ऐसे ही अब हम छोटे वाले ट्रायंगल में देखते हैं, छोटे वाले सर्किल में देखते हैं। इसमें देखो हम डी क्यू की बात करते हैं, तो डी क्यू पर फिर से दो एंगल बने हुए हैं इस वाले में, कौन सा, Q C D, Q C D and Q B D, ठीक है, Q C D and Q B D. ध्यान से देखो, क्यू डी पर अगर हम इसको क्या मान लेते हैं, एक मैं इसको इससे बताता हूं, अगर हम इसकी बात करें, ये इसको बेस माने तो एक तो ये वाला और एक ये वाला, दोनों एंगल कैसे होंगे, क्यू सी डी और क्यू बी डी। देखो डायग्राम को ध्यान से देखोगे तो सब समझ में आएगा। दोनों एंगल कैसे होंगे, इक्वल होंगे। रीजन सेम है कि इनका एक ही कॉर्ड पर बने हुए हैं और सेम साइड में सर्किल की सरकमफ्रेंस को टच करते हैं, ठीक है। तो ये कैसे होंगे, इक्वल होंगे। अब हम बात करते हैं देखो हमने क्या प्रूव किया अभी तक, हमने ये प्रूव किया कि ये एंगल इस वाले एंगल के इक्वल है, ठीक है ना। और हमने ये भी प्रूव किया कि ये एंगल इस वाले एंगल के इक्वल है, और ये दोनों एंगल तो इक्वल होंगे क्योंकि वर्टिकल अपोजिट है। ए बी पी और क्यू बी डी दोनों इक्वल होंगे क्योंकि वर्टिकल अपोजिट एंगल हैं, ठीक है ना। वर्टिकल अपोजिट एंगल हैं दोनों। वर्टिकल अपोजिट का मतलब जैसे ऐसे ऐसे कोई भी एंगल हो तो इक्वल होते हैं आमने सामने के, ठीक है। तो ये बात क्लियर हो गई। अब देखो हमने क्या क्या प्रूव कर दिया, ये एंगल इसके इक्वल प्रूव कर दिया, ये एंगल इसके इक्वल प्रूव कर दिया, और ये दोनों एंगल भी आपस में इक्वल प्रूव कर दिए। तो इससे क्या प्रूव हो गया भाई, ये दोनों एंगल भी तो अपने आप में इक्वल हो गए, फिर हमने सारे एंगल इक्वल प्रूव कर दिए। अब देखो यहाँ पर देख लेते हैं एक बार डायग्राम में, एक बार दोबारा समझाता हूँ मैं आपको मैंने क्या क्या प्रूव किया। ए सी पी हमने प्रूव कर दिया ए बी पी के, A C P A B P के इक्वल प्रूव किया है। रीजन क्या है, since angles in the same segment of a circle are equal. जो सेम सेगमेंट में एंगल बनते हैं वो कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं। ओके, तो ए सी पी ए बी पी के। ऐसे ही सिमिलरली हम क्या कर देंगे, Q C D Q B D के इक्वल प्रूव हो जाएगा, रीजन सेम है दोनों का। और एक और, अब हम वर्टिकल अपोजिट प्रूव करते हैं, A B P Q B D के इक्वल होगा vertical opposite, A B P Q B D के इक्वल होगा वर्टिकल अपोजिट। अब हम तीनों इक्वेशंस को देखें, ये एंगल इसके इक्वल, ये एंगल इसके इक्वल, और ये दोनों एंगल भी आपस में इक्वल। तो लेफ्ट देखो राइट साइड इक्वल है, थर्ड इक्वेशन में देखो ए बी पी और क्यू बी डी ये दोनों इक्वल हैं, तो ए सी पी और क्यू सी डी भी तो इक्वल होंगे। तो ये प्रूव हो गया, हमको यही प्रूव करना था। आई होप समझ में आ गया हो आपको कि हमको कैसे सॉल्व करना है। क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, अगर आपको फिर से समझ में ना आया हो तो एक बार खुद से करने की कोशिश करो, वीडियो को फिर से देखो, सब समझ में आएगा, ठीक है। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो। And thanks for watching.